चीकू उनको बोल वीडियो पूरा देखेंगे। अरे बोल यार, उन्हें बोल कि ये मेरे को भी नहीं रखते, ये पढ़ाई करते रहते हैं आप लोगों के लिए। बोल उन्हें बोल। ये हमारा चीकू है और ये दो साल से हमारे साथ है, काफ़ी मस्ती खोर भी है और सिंसियर भी बहुत है। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं हमारे पाचन तंत्र के बारे में। और हाँ गाइस, वीडियो को पूरा जरूर देखें, बहुत कुछ नया सीख के जाओगे, ये मेरी गारंटी है। दोस्तों कल हमने आमाशय तक बात कर ली थी। आमाशय के अंदर सिर्फ दो प्रकार के एंजाइम निकलते हैं जो कि एक प्रोटीन होते हैं। सारे एंजाइम प्रोटीन होते हैं। ये क्या करते हैं, दोनों में रेनिन और पेप्सिन, मैंने आपको दोनों बताया था। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को पेप्टाइड के अंदर बदलता है। इसी प्रकार से रेनिन क्या करता है, रेनिन दूध को दही में परिवर्तित करता है। छोटे बच्चे को देख लीजिए आप, माता का दूध जब पीता है और वापस थोड़ी सी उल्टी करता है तो वो दही की तरह होती है, पूरा दूध की तरह वापस नहीं आता है बाहर, दही की तरह। इसका मतलब उस दूध को जो दही बनाने का काम कर रहा है वो रेनिन कर रहा है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। और इसके अंदर रेनिन, अगर ये भाग ना देकर के आपसे पूछ सकता है कि केसिन को पैराकेसिन में कौन बदलता है, तो रेनिन बदलता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब आगे चलते हैं यकृत और अग्नाशय। देखो ये दोनों जो है हमारे शरीर की ग्रंथियां हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यानी कि छोटी आंत बोलती है कि छोटी आंत को सिर्फ एक कंडीशन चाहिए कि भोजन जब क्षारीय होगा तभी जाकर के भोजन का पाचन करेगी, अदरवाइज ये भोजन का पाचन नहीं करेगी। तो इसका मतलब ये क्या करता है, यकृत क्या करता है, इसके अंदर क्षारीय माध्यम बनाता है और क्षारीय माध्यम के अंदर क्या मिलाता है, इसमें पित्तरस, पित्तरस मिलाता है। और ये देखिए ये होता है पित्तरस, यानी यकृत जो है पित्तरस छोड़ता है। यकृत सबसे पहले क्या करेगा, पित्तरस का निर्माण करेगा। पित्तरस का निर्माण करने पे ये होता है, छोटा सा दिख रहा है आपको थैलीनुमा, ये होता है पित्ताशय। पित्ताशय के अंदर इकट्ठा हो जाता है पित्तरस। ठीक है, अब ये कब छोड़ेगा, आगे अब कहानी सुनना तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, ये छोड़ेगा तब जाके भोजन जो है क्षारीय होगा। क्षारीय होने के बाद फिर छोटी आंत बोलती कि हाँ अब मैं भोजन पचा सकती हूँ, अदरवाइज ये नहीं पचाती। आप बोलेंगे सर क्षारीय, इसका मतलब पहले क्या हुआ था इस भोजन के अंदर, पहले हमने देखा था यहाँ एचसीएल मिल गया था। एचसीएल क्या है, एक अम्लीय है, यानी अम्लीय माध्यम हो गया था। तो अम्लीय माध्यम को ये छोटी आंत पचाती नहीं है। छोटी आंत के भी तीन भाग है, ध्यान रखना। सबसे जो शुरू में यानी अग्नाशय के पास में, यानी ये वाला जो भाग है ये कहलाता है ग्रहणी। फिर से ध्यान से सुनना, ग्रहणी कहलाता है। और जो ये भाग होता है ये कहलाता है अग्र शुद्धांत्र, बीच वाला भाग। और लास्ट वाला जो ये भाग है जिसमें मैंने कलर कर रखा है, लास्ट वाला, ये शुद्धांत्र कहलाता है। ग्रहणी, अग्र शुद्धांत्र और शुद्धांत्र। अब ये ग्रहणी क्या करती है, ग्रहणी की एक कंडीशन मैंने आपको बता दी, इसको क्षारीय माध्यम चाहिए। जैसे ही क्षारीय माध्यम चाहिए इसको, तो अब इसको मतलब इसको आवाज लगानी पड़ेगी यकृत को। यकृत को बोलेगा कि भाई मुझे क्षारीय माध्यम चाहिए, तू यानी पित्ताशय के अंदर से पित्तरस छोड़ मेरे। तो इसको कुछ ना कुछ तो इसको कोई ना कोई तो संकेत देना पड़ेगा। संकेत के रूप में ये क्या करती है, यहां पर कोलेसिस्टोकाइनिन, ये कोलेसिस्टोकाइनिन दिमाग के अंदर फिट कर लेना। कोलेसिस्टोकाइनिन जो है कौन छोड़ता है, छोटी आंत। छोटी आंत खुद छोड़ती है। जैसे ही छोड़ती है यकृत समझ जाता है कोलेसिस्टोकाइनिन आया है, इसका मतलब मुझे क्या है, पित्तरस छोड़ना है। तो ये भाई यकृत जो है पित्ताशय के अंदर पित्तरस इकट्ठा करके रखा हुआ, ये छोड़ दिया इसने। तो ये कहां आ गया अब छोटी आंत में, और छोटी आंत में आते ही क्या हो गया, क्षारीय। क्योंकि ये पित्तरस जो होता है इसका पीएच होता है लगभग आठ के बराबर होता है। आठ का मतलब क्या होता है, सात से ज्यादा हुआ इसका मतलब क्षारीय होता है, सात से कम क्या होता है, अम्लीय होता है। तो इसका पीएच जो है आठ है, मतलब ये क्षारीय है, ये क्षारीय हो गया। अब इसके अंदर पचाने का काम जो होगा, सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है वो अग्नाशय ग्रंथि की होती है। अग्नाशय ग्रंथि क्या करता है, इसके पास तीन जो अलग अलग प्रकार के एंजाइम है, जब तक वो नहीं मिलेंगे जब तक नहीं पचेगा, कुछ भी हो जाए खाना पच ही नहीं सकता, यानी कि उसको पचाने के लिए बहुत ही ज्यादा तेज गति ये कर देता है। इसके अंदर इसके तीन है, एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज। इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए यकृत में पित्तरस आपने अच्छे से समझ लिया। इसके बाद वसा, वसा का पाचन करता है। अब आप बोलेंगे सर वसा क्या होती है? वसा यानी कि जो भी चिपचिपा पदार्थ, घी हो गया, तेल हो गया, सूरजमुखी का तेल हो गया, नारियल का तेल हो गया, जितने भी प्रकार के तेल है, घी है, जो चिपचिपे हैं, कागज के ऊपर रखने पे जो कागज चिपचिपा हो जाता है, मान के चलिए उसमें वसा है। बिस्किट है, बिस्किट को आप कूट करके देख लीजिए अच्छे से, आपको कागज के ऊपर उसमें एक घी की तरह लग जाएगा कि तेल या घी लगा हुआ है, इसका मतलब उसके अंदर क्या है, वसा है। तो वसा का पाचन कौन करता है? यकृत इस वसा के पाचन करने में सहायता करता है। कोलेसिस्टोकाइनिन मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसके बाद ग्लूकोज से बनने वाले ग्लाइकोजन का संग्रहण करता है। ग्लूकोज, ग्लूकोज हमें क्या करता है, हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। तो जैसे आपने, जैसे मान लीजिए कि आज अड़ोस पड़ोस में खाना खा करके आए, खाना खूब सारा आपने खाना खा लिया, अब खाना खाने के बाद आपके अंदर बहुत सारी ऊर्जा आ गई, मजा आ गया। अब ये जो ऊर्जा है, ये ऊर्जा क्या होती है, ग्लूकोज के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित हो जाती है हमारे शरीर में। कौन ये भाई साहब इसमें कार्य करते हैं? यकृत। जैसे ही संग्रहित हो गई, अब मान लीजिए आप बीमार हो गए, भोजन तो करके आ गए आप, लेकिन आप हो गए बीमार तीन दिन तक, अब आपने खाना नहीं खाया। अब जब तीन दिन तक खाना नहीं खाया, इसको मतलब शरीर को तो ऊर्जा की आवश्यकता है ना, ग्लूकोज चाहिए उसको तो। तो या तो आप क्या करते हैं, डॉक्टर के पास चले जाते हैं, डॉक्टर क्या करता है, आपको एक बोतल चढ़ा देता है, वो बोतल क्या करती है, उसके अंदर एक ग्लूकोज होता है जो आपको क्या देता है, ऊर्जा देता है। और इसी प्रकार से अगर आप कोई डॉक्टर के पास नहीं गया तो ये ग्लाइकोजन जो बन गया है, जहां से आप खाना खा करके आए थे, या फिर आप रोज डेली जो खाना खाते हो उससे थोड़ा थोड़ा मिलकर के ग्लाइकोजन का निर्माण होकर के शरीर में इकट्ठा हो जाता है। तीन दिन आप भूखे रहे, उस तीन दिन में ग्लाइकोजन वापस टूट करके क्या बन गया, ग्लूकोज, और ग्लूकोज बन गया तो आप आराम से जिंदा है। चाहे ऊर्जा कम मिले आपके शरीर को, लेकिन आप लगातार जिंदा रहते हैं। कभी ऐसा तो नहीं हुआ कि एक दिन नहीं खाना नहीं खाए तो मर गए, नहीं होता ऐसा। क्यों? कि ग्लाइकोजन वापस किसमें टूट जाता है, ग्लूकोज, और ग्लूकोज हमारे क्या करता है, ऊर्जा प्रदान करता है हमारे शरीर को। आगे चलते हैं, सबसे बड़ा ग्रंथ है ना, सबसे बड़ी ग्रंथि हमारे शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि जो है यकृत। यकृत को जिगर, कलेजा भी बोला जाता है। बोला जाता है ना, चल आ जा रहे, कितना जिगर है, कितना कलेजा है तेरे अंदर, तो ये भाई साहब यही होते हैं, है ना। आज के बाद उसे बोल देना कि ज्यादा कुछ नहीं है, डेढ़ से दो किलो ही होगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसका जो वजन होता है डेढ़ से दो किलो होता है, इससे ज्यादा नहीं होता है, है ना। कोई बोल दे कितना कितना जिगर है तेरे में, तो बोल देना कि भाई तेरे मेरे में बरोबर है, ऐसा नहीं है कि दो किलो से तेरे अंदर चार पांच किलो हो जाएगा। अगर ऐसे यहाँ पे हो जाता, यहाँ पे हमारा मान लीजिए यकृत है, अगर यहाँ पे पचास किलो वाला जिगर हो यहाँ पे हो जाता आपके यकृत, तो ऐसे कर करके लटक के आपको चलना पड़ता है। क्या ऐसे पॉसिबल होता है? क्यों कि यहाँ तो बाहर आ जाता पचास किलो, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं है। रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। अब रक्त का थक्का बनाने में मदद कैसे करेगा? मान लीजिए कि यहाँ पर आपके कट लगा है, अब कट लग गया मान लो ब्लेड से, रक्त क्या है बाहर निकल रहा है, तो इसका मतलब ऐसे थोड़ी ना है कि पाइप पे आपने एक छेद कर दिया तो ऐसे फुहारे की तरह बाहर फंक रहा है, ऐसे हमारे यहाँ पर रक्त जो है बाहर निकलेगा। ऐसे कभी हुआ क्या? नहीं होता है। क्यों? रक्त का थक्का जम जाता है, यानी रक्त जम जाता है, और उस जमने के लिए उस रक्त को जमाने के लिए कौन सहायता करता है? यकृत ही सहायता करता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर ऐसा नहीं होता, उल्टा होता है इसके, तो कोई क्या करता है, आपके प्रकार जो होता है उस प्रकार को आपके क्लास के अंदर क्या है पीछे से चुबा करके चला जाता, तो आप पीछे से तर आपके क्या होता है खून ऐसे जैसे नल के ऊपर जो फुहारे फंकते हैं इस प्रकार से हो जाता है और सारा खून जो आपका खत्म हो जाता है और आप जो गुब्बारा फूला हुआ गुब्बारा ऐसे सिकुड़ जाता है ना, फिर उस प्रकार से हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं है ना, रक्त का थक्का बन जाता है। ये रक्त वाला जो रक्त परिसंचरण है उसके अंदर हम रक्त के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल से पढ़ने वाले हैं, बहुत मजे से पढ़ने वाले हैं। अब चलते हैं इसके बाद, ये तो आपको समझ में आओगा। इसके अंदर देखिए अग्नाशय के अंदर तीन एंजाइम होते हैं। अटल नाम से याद रखना, अटल बिहारी वाजपेयी है, उनके नाम से अटल, ए टी एल, ए से एमाइलेज, टी से आपका ट्रिप्सिन, एल से लाइपेज। अब एमाइलेज क्या करता है? स्टार्च का पाचन करता है। स्टार्च क्या होता है? स्टार्च एक तरह का कार्बोहाइड्रेट होता है। स्टार्च से माल्टोज बनाता है। कौन बनाता है यहाँ पर? ये आपका एमाइलेज बनाता है। अब आपने, मैंने शुरू ही शुरू वाले आपको क्लास के अंदर बताया था कि लार जो होती है, तीन ग्रंथियां होती है, उनमें से लार क्या काम करती है? लार जो है कार्बोहाइड्रेट यानी स्टार्च को किसके अंदर? माल्टोज के अंदर परिवर्तित करती है। आप बोलेंगे सर मुंह के अंदर ही परिवर्तित कर दिया तो फिर यहां पर ये वापस क्यों आया, यहाँ पर छोटी आंत में क्यों आया ये अग्नाशय के अंदर? हम क्या करते हैं, खाना जल्दी जल्दी खा लेते हैं, जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो अच्छे से क्या होता है, स्टार्च जो है उसमें माल्टोज में परिवर्तित नहीं हो पाता है। आप बोलेंगे सर स्टार्च क्या है? ये कार्बोहाइड्रेट जो अपन गेहूं या चावल खाते हैं उसके बाहर का जो छिलके वगैरह होते हैं ये सारे स्टार्च के अंदर कहलाते हैं, ठीक है। तो उसका पाचन जो करता है एमाइलेज करता है। ट्रिप्सिन की बात करूं, ये प्रोटीन को पेप्टाइड मिलता है। आप बोलेंगे सर आपने अभी तो बताया था कि पिछला लेक्चर में कि सर यहां पर आमाशय के अंदर जो है यहां पर प्रोटीन पेप्टाइड बदलता है, यहां पर भी बात हुई है जो रह जाता है प्रोटीन, उस प्रोटीन को पेप्टाइड बदलने के लिए यहां पर लास्ट हथियार और कौन है यहां पर अग्नाशय में? ट्रिप्सिन है, ध्यान रखना ट्रिप्सिन। लाइपेज क्या करता है? वसा का पाचन करता है। लाइपेज भाई साहब के अंदर भी एकदम है कि ये वसा का पाचन ही करेंगे। लाइपेज जहां पे भी आए दिमाग में एक तरह से फिट कर लेना, तेल और घी के बारे में ही बात कर रहा है, ठीक है। लाइपेज वसा का पाचन करता है। ये सेक्रेटिन द्वारा उत्तेजित होता है, हाँ सेक्रेटिन द्वारा उत्तेजित। अब अग्नाशय के बारे में अब कैसे पता चलेगा अग्नाशय को कि भाई मुझे एंजाइम छोड़ने, तो ये क्या करता है, छोटी आंत यहाँ पर सेक्रेटिन नामक जो है यहाँ पर पदार्थ का क्या करती है, यहाँ से निर्माण करती है। और ये जब भी अग्नाशय को पता चलता है कि भाई सेक्रेटिन आ गया मेरे पास, सारा एंजाइम ये क्या कर देगा, छोड़ देगा। तो इसी प्रकार से हमने देखा था यकृत के पास है छोटे आंत कौन सा एंजाइम यहाँ पर छोड़ रही थी, यहाँ पर कोलेसिस्टोकाइनिन है ना, कोलेसिस्टोकाइनिन छोड़ रही थी, तब जाके यकृत को पता चल रहा था यकृत क्या भेज रहा था, पित्त रस भेज रहा था। इसी प्रकार से अग्नाशय के लिए छोटी आंत क्या भेजती है, यहाँ पर सेक्रेटिन भेजती है। और ये सेक्रेटिन भेजते ही अग्नाशय जो है तीनों एंजाइम अपने जो एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज तीनों को क्या करते हैं, तीनों को बाहर भेजते, छोटी आंत के अंदर भेजते। फिर भोजन का क्या होता है, पाचन होना शुरू होता है। सबसे अधिक जो पाचन होता है भोजन का छोटी आंत के अंदर ही होता है, ध्यान रख लेना।
ठीक है, अब इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए ये भाग तो हमने देख लिया, इस भाग के अंदर क्या होता है, ये सारे सेक्रेटिन और कोलेसिस्टोकाइनिन इनको ये क्या करेगा, एक तरह से छोटी आंत जो क्या करेगी, निकालेगी। निकालने के बाद ये अग्नाशय को भी पता चला यकृत को ये सारे एंजाइम छोड़ेंगे। फिर यहाँ से जो है बीच वाले में आते हैं, यहाँ पर मैंने बच्चा बताया था अभी आपको, छोटी आंत में बीच वाला भाग क्या है, अग्र क्षुद्रांत्र कहलाता है। अग्र क्षुद्रांत्र क्या करता है कि इनको फैलाता है खाने को। आपने देखा होगा कि आपके मम्मी जो भी है सब्जी वगैरह बनाते हैं तो क्या करते हैं, उसे हिलाते हैं या दूध भी इसे हिलाते हैं। इसका मतलब क्या है, अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसीलिए इसको अच्छे से मिक्स करने के लिए छोटी आंत के अंदर बीच वाला भाग जो अग्र क्षुद्रांत्र है, बीच वाला भाग, यानी कि ये मान लीजिए ये बीच वाला भाग है ना, आगे वाला तो क्या हो गया आपके ग्रहणी, और दूसरा जो भाग है ये क्या कहलाता है, अग्र क्षुद्रांत्र, अग्र क्षुद्रांत्र, क्षुद्रांत्र है ना, दांत्र, अग्र क्षुद्रांत्र, और ये लास्ट वाला भाग कहलाता है क्षुद्रांत्र। तो ये तीन भाग हो गए, बिल्कुल कंफ्यूज ना रहे। अब ये भाग क्या करता है, इन्हें मिक्स करने का, एंजाइम को और आपने जो भोजन लिया है उनको अच्छे से मिक्स करने का कार्य करता है। और क्षुद्रांत्र की मैं अगर बात करूं तो क्षुद्रांत्र के अंदर ही असली आपका अवशोषण होता है। कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन जितने भी प्रकार के होते हैं इनका अवशोषण कौन सोख लेता है, कोशिकाओं द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका, यहाँ पर क्या होता है, सबसे ज्यादा अवशोषण होता है, यानी क्षुद्रांत्र के अंदर, लास्ट ही लास्ट के अंदर। तो ग्रहणी क्या किया, ग्रहणी ने, ग्रहणी ने क्या किया, सेक्रेटिन और कोलेसिस्टोकाइनिन दोनों प्रकार के पदार्थ यहां से छोड़े थे। छोड़ने के बाद अग्नाशय यकृत से एंजाइम मिलकर के आए और लाने के बाद फिर ये क्या, इसने आगे भेज दिया। अगर क्षुद्रांत्र ने अच्छे से उसे मिक्स किया, फिर आगे जाने के बाद क्षुद्रांत्र इसे क्या करता है, क्षुद्रांत्र इसमें सबसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन जो भी होता है उसका अच्छे से अवशोषण कर लेता है। अब बचा कौन है, जल। और जल का जो खेल है वो कहाँ चलेगा, बड़ी आंत में। बड़ी आंत के अंदर क्या है, जल का अवशोषण होता है। ठीक है, इतना आपने समझ लिया। अब छोड़े से दो तीन और इसके अंदर एंजाइम है उसके बारे में पढ़ेंगे। अरे आपको कहानी तो बताना ही भूल गया मैं, कहानी के बिना आपको ये याद रखने में थोड़ी मुश्किल होगी। मान लीजिए अटल जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी घूमने गई, गाड़ी जो है माइलेज सही नहीं दे रही है, लेकिन उन्हें क्या है कि जो ट्रिप पर गए हैं उस ट्रिप पर सीन बहुत अच्छे अच्छे सीन दिख रहे हैं, तो अपने जो वहां पर सदस्य होते हैं उनको बोलते हैं लाइए पेज लाइए, मुझे इनकी ड्राइंग करनी है। बस इतना से याद रखना है। ए अटल से अटल हो गया, अटल की गाड़ी जो क्या है एवरेज माइलेज कम दे रही, माइलेज से ही एमाइलेज आपको याद रखना है, एमाइलेज कम दे रही है माइलेज। फिर वो गए थे, कहां पर गए, ट्रिप पर। ट्रिप पर क्या देखा, बहुत सारे सीन देखे। तो ट्रिप सीन, ट्रिप का मतलब होता है यहाँ टूर पर जाना, और सीन मतलब दृश्य है ना, ट्रिप सीन देखे। फिर देखने के बाद उनका क्या मन हुआ कि मैं इसकी ड्राइंग करता हूं, तो अपने सदस्य को बोलते लाइए पेज लाइए, तो लाई पेज है ना, लाई मतलब लाइए पेज, तो लाई पेज। ये तीनों आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। उम्मीद करता हूं ये याद हो भी गए होंगे, अब आप कभी भी इसे भूलने वाले नहीं है। तो चलते हैं अब बड़ी आंत की ओर। क्या बोलते हैं इसको, परिशेषिका। अब ये परिशेषिका ये क्या कार्य करती है, ये हमारे इसको अपेंडिक्स बोलते हैं। अपेंडिक्स तो सभी जानते हैं, परिशेषिका को कोई नहीं जानता, दोनों जो है अपेंडिक्स इसका इंग्लिश नाम है। अपेंडिक्स ये क्या होता है, जब भी हम ज्यादा दौड़ लेते हैं तो साइड में हमारा दर्द होने लगता है, ये होता है अपेंडिक्स। यानी कि जब हमारे पूर्वज घास फूस खाते थे, सेलुलोज पाया जाता है उसके अंदर, सेलुलोज का पाचन करने के लिए विकसित हो गया था उस टाइम पे ये अंग। लेकिन ये अंग अभी हमारे किसी काम नहीं आता क्योंकि हम कुछ घास फूस नहीं खाते हैं।
ये अंग ऐसे ही है, अवशेष है, सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही रहता है। कभी कभार इसकी बहुत ज्यादा वृद्धि हो जाती है, वृद्धि होने से हमारे आसपास के अंग पे टकराता रहता है, टकराने से क्या होता है, फिर हमें दर्द होता है असहनीय, और अपेंडिक्स का ऑपरेशन करके इसको फिर क्या है, छोटा करवाना पड़ता है, कटवाना पड़ता है यहाँ से, ठीक है ना। इसका कार्य सिर्फ इतना ही है कि सेलुलोज का पाचन करता था पहले, ध्यान रखना, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है, ये इसका कोई भी कार्य नहीं है, ये चुपचाप ऐसे ही रहता है अभी, क्योंकि हम सेलुलोज लेते ही नहीं। आगे चलते अब इसके अंदर, अब यहाँ से हम आगे जाएंगे तो ये होती है हमारी बड़ी आंत। बड़ी आंत का सिर्फ एक कार्य है कि ये जल ग्रहण करेगी। आपने सब कुछ पढ़ लिया है, सब कुछ की भाई कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, इनका जो अवशोषण कर रहा है कौन, छोटी आंत कर रही है। तो छोटी आंत, अब जल के बारे में बात हमारी रह गई थी कि जल का अवशोषण कौन करेगा। जल का अवशोषण जो है बड़ी आंत करेगी। हमने देखा है कि जब किसी को लूज मोशन होता है, दस्त लगती है, तो इसका मतलब क्या होता है कि उसका मल जो होता है पतला होता है। उसका कारण है कि ये उस टाइम पे बड़ी आंत सही से काम नहीं कर रही होती है। जब बड़ी आंत कार्य नहीं करेगी, जल का अवशोषण ही नहीं करेगी, तो उसे लूज मोशन होगा, बिल्कुल होगा, शत प्रतिशत उसे लूज मोशन होगा, ठीक है ना। तो इसका काम ये होता है यहाँ पर बड़ी आंत का कि जल का अवशोषण करना। फिर आता है यहाँ पर गुदा। गुदा के अंदर यहाँ पर क्या होता है, यहाँ इस प्रकार से यहाँ मल इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। और मल का पीला कलर मैंने बता दिया, बिलीरुबिन नामक पदार्थ यकृत द्वारा जो है छोड़ा जाता है, वो क्या करता है, इसको पीला कलर का बनाता है। कभी कभार क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पर जो है कुछ मांस जो है बढ़ जाता है। यहाँ पर जो मांस बढ़ जाता है, मांस के बढ़ने से यहाँ का क्षेत्रफल कम हो जाता है। क्षेत्रफल कम होने से जब भी व्यक्ति, कोई भी पुरुष जो है मल का त्याग करता है तो उसे असहनीय पीड़ा होती है, क्योंकि ये क्या करता है, मांस कभी कभार वहां से बाहर आ जाता है, बाहर लटक जाता है। तो इसे क्या करते हैं, फिर इसको ऑपरेशन करके इनको काटना पड़ता है। इनको अपनी भाषा में जो है बवासीर बोला जाता है। उम्मीद करता हूं ये भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसके अंदर और क्या बचा हुआ है, है ना, ये हाँ ये चीज है। अब इसके अंदर भी क्या है कि इसको चार भागों में बांटा गया है बड़ी आंत को। बड़ी आंत को कैसे, पहला तो ये, दूसरा ये, तीसरा है और ये चौथा। पहला यानी ऊपर जाना। अब देखिए यहां से मैंने तोड़ा है, ये देखिए ऊपर जाएगा, फिर इधर जाएगा, इधर, तो यहां से बनाया हुआ, यहां से ऊपर, ऊपर कोई भी गणित के अंदर पता है संख्या बढ़ती है तो आरोही क्रम होता है, इसी प्रकार से ऊपर बढ़ रहा है आरोही क्रम, ये इधर से घट रहा है तो अवरोही क्रम। ये क्या, इसको हम आडा बोलते हैं इस प्रकार से, आडा यानी अनुप्रस्थ। तो ये अनुप्रस्थ है, इनके सहारे की मैंने लंबाई लिखा रखी कि इसकी 15 सेंटीमीटर होती है आरोही की, अनुप्रस्थ की जो है ये 50 सेंटीमीटर होती है, अवरोही की 25 सेंटीमीटर होती है। सिग्माकार, गणित के अंदर एक सिग्मा का चिन्ह होता है उसी के आकार का, इसीलिए इसको सिग्माकार नाम दिया है। ये सिग्माकार जो है 40 सेंटीमीटर का होता है, यहां से लेकर के ये इस प्रकार सिग्माकार। उसके बाद एक गुदा है, गुदा के बारे में मैंने बहुत अच्छे से आपको समझा दिया गया। हाँ, यहाँ पर आपको एक चीज और ध्यान रखनी पड़ेगी यहाँ पर कि बोलस, बोलस जो होता है, हम जैसे ही भोजन किया मैंने अंदर जैसे कंकड़ आ गया, कंकड़ से मैंने थूक दिया, ऐसे थूक दिया तो ये जो मैंने मुंह से पचाया है ये कहलाता है बोलस, ठीक है। अब मान लो कि मैंने खाना खाया है, पेट में चला गया, अब मुझे उल्टी हो गई, तो जो उल्टी हुई है वो कहलाता है आपका यहाँ पर काइम, ठीक है। उल्टी हुआ क्या कहलाएगा, काइम। उसके बाद आता है काइल, यानी कि जो मल तक चला गया है यहां पर पाचन होकर के, ये कहलाता है काइल। तो अंतिम अवस्था काइल कहलाती है। पहली अवस्था जो होती है यहां पर बोलस कहलाती है, पेट के अंदर काइम कहलाएगी, और अंतिम अंत में क्या कहलाएगी, यहाँ पर काइल, ठीक है ना। तो बीच वाली जो है काइम कहलाती है। अब इसके बाद चलते हैं हम लास्ट वाले टॉपिक पर। हमारे पाचन में प्रमुख एंजाइम कौन कौन से होते हैं, यहाँ देख लीजिए आप। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा। कार्बोहाइड्रेट मैंने बताया था लार के अंदर, हमारे लार के अंदर निन्यानवे परसेंट पानी होता है, एक परसेंट श्लेष्म में यानी चिपचिपा पदार्थ होता है। वो क्या करता है कि जीवाणुओं को क्या करता है, मारता है, ठीक है। और बचा हुआ क्या है कि हमारे भोजन को लसदार बनाता है, जिससे भोजन हमारे शरीर के अंदर चला जाए। तो ये कार्बोहाइड्रेट अब किस किस के अंदर, यानी कि एमाइलेज, माल्टेज, सुक्रोज। एमिलेज के मैंने अभी बताया था, यानी कि अग्नाशय के अंदर है ना। एमाइलेज पहले ही बताया था क्या करता है वो, इसके अंदर सुक्रोज को किसमें, माल्टोज में बदलता है। तो ये देखिए सुक्रोज, माल्टेज और एमिलेज, ये किसके, ये कार्बोहाइड्रेट के पाचक है, बहुत ही सिंपल है। आगे चलते प्रोटीन। प्रोटीन मैंने आपको सारे बता रखे, ट्रिप्सिन बता रखा है, काइमोट्रिप्सिन और पेप्सिन बता रखा है। पेप्सिन अग्नाशय के अंदर याद आया होगा आपको, अग्नाशय के अंदर बताया था कि ये पेप्सिन क्या करता है, पेप्सिन प्रोटीन को पेप्टाइड के अंदर बदलता है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। और ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन क्या करता है, लास्ट के अंदर आपको बताया है, लास्ट के अंदर ये भी प्रोटीन को छोटी आंत के अंदर प्रोटीन को किसके अंदर बदलने का कार्य करता है, ये पेप्टाइड के अंदर बदलने का कार्य। और पेप्टाइड को, पेप्टाइड को फिर एमिनो अम्ल में कौन बदलता है, इरेप्सिन। लास्ट में अभी लिखा था इस स्लाइड से पहले। तो ये छोटी मोटी चीजें जब आप एक दो बार वीडियो देखोगे तो मुंह पर ही याद हो जाएगी आपको, जिस तरीके से मेरे को याद है आराम से आपको याद हो जाएगी। और मैं यहाँ पे चौबीस साल का हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप भी या तो 22 साल से लेकर के 25, 26, 27 साल के बीच में होंगे अधिकतर। तो जब आपका भाई याद कर सकता है तो आप भी याद कर सकते हैं। सिर्फ इनको पढ़ना पड़ता है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है। एक बार में तो ये नाम किसी को भी याद नहीं होते, चाहे कितना भी बड़ा मास्टर हो, कितना भी बड़ा उस्ताद हो, बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ती है। जो टीचर आपको पढ़ाता है आपको क्या लगता है हलवा हलवा है क्या, ऐसे ही आ जाता है? नहीं, बेचारा वो भी खूब मेहनत करता है उसके पीछे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, इसके बाद वसा का जो पाचक है, वसा का पाचन लाइपेज अभी बताया था। लाइपेज जो क्या करता है, वसा का पाचक यानी घी, दूध, जो भी चिकने पदार्थ होते हैं, सभी प्रकार के, नारियल का तेल हो, सूरजमुखी का तेल हो, कुछ भी हो, यहाँ पर चिपचिपे पदार्थ का जो पाचक कौन करेगा यहाँ पे, लाइपेज करेगा, ठीक है। अब चलते हैं इसके बाद, और कोई छूट गया है तो बता दो भाई। <laughs> ठीक है, इसके बाद एक काम करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं, बहुत ही मजा आने वाला है। रिवीजन हो जाएगा, सिर्फ दो मिनट के अंदर रिवीजन होगा, अभी देखना। तो चलिए एक बार धड़ाधड़ से हम रिवीजन करते हैं, बहुत ही मजा आने वाला है। चुपचाप सिर्फ आपको बैठना है और सुनना है, अभी सब याद आता जाएगा, देखना। सबसे पहले मुख की बात करेंगे, मुख के अंदर भोजन जाएगा, मुख के अंदर बत्तीस दांत होंगे। बत्तीस दांत के अंदर मैं बताया था चार प्रकार, बत्तीस जो टोटल दांत है चार प्रकार, कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक। कृंतक की अगर मैं बात करूं तो ये कितने होते हैं, चार ऊपर चार नीचे, टोटल आठ होते हैं। तो ये आठ होते हैं, चार चार आठ। रदनक की बात करूं दो साइड में दो नीचे, दो और दो कितने होते हैं, चार, ये चार। अग्रचवर्णक आगे वाले होते हैं, ऊपर भी चार नीचे भी चार, टोटल आठ। इसी प्रकार चवर्णक यानी कि यहाँ ऊपर देखेंगे छह और नीचे भी छह, तो कितने हो गए टोटल बारह। इन सबको जोड़ोगे तो बत्तीस दांत हो गए आपके, ठीक है। दांत के बारे में बहुत अच्छे से मैंने आपको बता रखा है, उसके अंदर इनेमल भी आपको बता रखा है। इनेमल क्या होता है, सबसे मजबूत हमारा जो भाग होता है, इसके अंदर जब क्या है ठंडा ठंडा पानी जाता है तो झंझनाहट महसूस होती है, जब हमारे दांत का बाहरी आवरण जो है खराब हो जाता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम आगे चलते हैं, अक्ल डांट के बारे में भी हाँ बात करी थी। अक्ल डांट जो है सत्रह से पच्चीस वर्ष की उम्र के बीच में लगभग हमारे आती है। बहुत अच्छे से मजे से पढ़ा रखा है यार, अगर पहली बार हो तो उस वीडियो को देखो, बहुत मजा आएगा।
ठीक है, ग्रसनी और ग्रास नली। ग्रसनी के बारे में मैंने बताया, ग्रसनी तीन प्रकार की होती है, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और ये हमारा कंठ है। ये जहां पर ये तीनों मिल रहे हैं, देखो ये तीनों मिल रहे हैं यहाँ पर, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और कंठ ग्रसनी, ये कहलाता है यहाँ पर ग्रसनी। ये मैंने क्यों लिखा है, इसके अंदर एक चीज इंपॉर्टेंट है, एपिग्लोटिस ढक्कन। एपिग्लोटिस ढक्कन ये तय करता है कि आप खाना खा रहे हैं तो सिर्फ खाने वाली नली के अंदर ही आपका भोजन जाए, पानी पी रहे हैं तो पानी वाली नली के अंदर ही आपका पानी जाए। ये कौन तय करता है, एपिग्लोटिस ढक्कन। जब आप खाना खाते हैं तो नीचे की एपिग्लोटिस ढक्कन देखिए ऊपर की ओर जाकर के क्या करता है, श्वास नली के अंदर वो ढक देता है उसको, और खाना जो है हमारे इसमें ग्रास नली के अंदर आ जाता है। ग्रास नली की अगर मैं बात करूं, अब इस ग्रास नली की, ग्रास नली 25 सेंटीमीटर लंबी होती है। इसका काम क्या होता है, क्रमाकुंचन विधि द्वारा क्या करता है, भोजन को नीचे लाना है। ठक वाला कंसेप्ट आपको मैंने बता रखा है पहले वीडियो के अंदर, जाकर के देखिए मजा आएगा। ठीक है, यानी धीरे धीरे लाना है। अब यहाँ पर आ गया, अब यहाँ पर चलते हैं आमाशय। आमाशय क्या है, आमाशय के तीन भाग होते हैं टोटल, तीन भाग किस प्रकार से, आमाशय के अंदर जठरगम, फंडिस और जठर निर्गम। ठीक है, अब जठरगम क्या करता है, HCl, मैंने बताया था यहाँ पर HCl का निर्माण यानी कि अम्लीय माध्यम बनाता है। अम्लीय माध्यम में जो भी जीवाणु है, जो हमारे मुंह में लार थी, लार के अंदर देखना 99% जो है पानी होता है, 1% श्लेष्म पदार्थ होता है यानी चिपचिपा। वो क्या करता है, जीवाणु को मारता है। लेकिन फिर भी जो जीवाणु बच जाते हैं, जो शक्तिशाली होते हैं, कुछ बच जाते हैं, उनको कौन, ये HCl अम्ल यानी HCl acid मारता है। ठीक है, इसीलिए आपको जब भी डकार आती है, खट्टी सी डकार आती है, क्योंकि एसिड होता है अम्लीय, यानी कि आपका मुंह बिल्कुल खराब हो जाता है इस प्रकार से कि क्या है डकार आई है क्या है, फिर पानी वानी पीते हो आप। ठीक है, तो ये जीवाणु को भी मारने का कार्य करती है। जब HCl की मात्रा ज्यादा हो जाती है तब हमें डकार के रूप में बाहर निकल जाती है। ठीक है, अब इसको जो है, इस डकार को कम करने के लिए एसिडिटी बोलते हैं, जिसको लोग, बड़े लोग एसिडिटी हो रही है हमें, तो उस एसिडिटी को कम करने के लिए इनो पीते हैं। इनो का M G O H two का होल ट्वाइस मैंने आपको सूत्र बता रखा है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, वो काम में लेता है। वो क्या करता है, अम्लीय और क्षार मिलने पे क्या है, लवण और जल बनाते हैं, उदासीन हो जाएगा, यानी अम्लीय माध्यम जो है खत्म हो जाएगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। इसके बाद फंडिस के अंदर रुंजी होती है। रुंजी ये क्या करती है, जैसे आपको भूख लगती है तो ये कांटेदार संरचना होती है, ये क्या होते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं, ऐसे खड़े हो जाते हैं, इसलिए आपको पेट में चुभता है, और देसी भाषा में बोलते हैं कि चूहे दौड़ रहे हैं पेट में। ठीक है ना, चूहे दौड़ रहे हैं, तो चूहे नहीं, वो रुंजी जो है एक्चुअल में एक्टिवेट हो जाते हैं, तो हमें ऐसा लग रहा है पेट में कुछ चुभ रहा है भूख के हमारे। आगे चलते हैं अब जठर निर्गम। जठर निर्गम यहाँ पर जो है दो यहाँ पर एंजाइम का निर्माण होता है, दोनों एंजाइम जो प्रोटीन है, है ना, इस प्रकार से ये पेप्सिन और रेनिन। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को पेप्टाइड के अंदर बदलता है। रेनिन क्या करता है, केसिन को पैराकेसिन के अंदर बदलता है, यानी दूध को दही में बदलने का काम रेनिन करता है। इसलिए छोटा बच्चा जो है जब दूध पीता है, दूध पीने के बाद वापस जब आपने देखा होगा उसे उल्टी होती तो लगभग दही की तरह उल्टी होती है उसे, यानी दूध को दही बनाने का काम किसने किया, इस रेनिन ने काम किया। ठीक है, आमाशय तक तो हो गया हमारा काम, आमाशय से चलते हैं अब छोटी आंत में। छोटी आंत के अंदर मैंने बताया था जिस प्रकार से हमारे लिए हमारे पेरेंट्स इंपॉर्टेंट है, छोटी आंत के लिए अग्नाशय और यकृत दोनों इंपॉर्टेंट है। यकृत क्या करता है, पित्त रस का निर्माण करता है, और ये पित्ताशय जो बीच में दिख रहा है, इस पित्ताशय के अंदर क्या करता है, उसे इकट्ठा कर देता है। इसी प्रकार अग्नाशय जो है, अग्नाशय के अंदर तीन प्रकार के अलग एंजाइम होते हैं। यहाँ पर आपको अटल से याद रखना है, ए से आपको क्या याद रखना है, यहाँ पे अग्नाशय के अंदर एमाइलेज।
टी से आपको ट्रिप्सिन, एल से लाइपेज आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर दो मैंने आपको लिखा रखे यकृत। यकृत क्या है कि जब यहाँ पर एक इसकी कंडीशन है, छोटी आंत की एक ही कंडीशन है कि ये अम्लीय माध्यम में पाचन करेगी नहीं, ये साफ मना कर रही कि खट्टे माध्यम में यहाँ पर है जो पाचन नहीं करूंगी। तो इसका मतलब क्या है, इसको क्षारीय माध्यम चाहिए। क्षारीय माध्यम कौन दिलाता है इसको? ये यकृत दिलाता है। यकृत पित्तरस छोड़ता है। पित्तरस क्या होता है? क्षारीय होता है, बहुत ज्यादा क्षारीय होता है। तो क्षारीय इसके अंदर मिल जाता है, फिर क्या हो जाता है? क्षारीय माध्यम बन जाता है, फिर एक्टिवेट हो जाती है, हाँ भाई अब पाचन करेंगे हम, ठीक है। उस पाचन के अंदर और इसको बहुत ही अच्छे से पचाने के लिए, यानी सबसे ज्यादा जो पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है हमारा अग्नाशय निभाता है। अग्नाशय क्या करेगा, इसके अंदर आएगा, यहाँ पर पे तीनों एंजाइम इसके अंदर डाल देगा। पर एमाइलेज जो है स्टार्च को किसके अंदर, माल्टोज के अंदर में बदलेगा, और ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन को पेप्टाइड के अंदर बदलने का काम करता है। और लाइपेज हमने बता ही दिया है, लाइपेज जो है वसा जो है वसा का क्या करता है, पाचन करता है। अब आगे चलेंगे तो इसके अंदर एक इरेप्सिन और होता है। इरेप्सिन क्या करता है, जो ट्रिप्सिन जो पेप्टाइड इसने बनाया है, इस पेप्टाइड को किसमें, एमिनो अम्ल में बदलने का लास्ट काम कौन करेगा, इरेप्सिन। ये आपको इसमें ध्यान रखना है। ये तो हो गया आपके छोटी आंत का काम। अब आप बड़ी आंत पे अगर चले, बड़ी आंत का काम एक ही होता है, जल का अवशोषण करती है। जल का अवशोषण नहीं होगा तो आपको लूज मोशन होगा, यानी दस्त लग जाएगी। इसी प्रकार से अब मल जो है, मल का कलर पीला क्यों होता है, बिलीरुबिन मैंने आपको बताया था, पित्तरस जो है वो पदार्थ को छोड़ता है तो उससे पीला कलर होता है। अग्नाशय जो है क्या, ये अंतःस्रावी बाह्यस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है, यानी कि हार्मोन भी उत्सर्जित करती है और यहाँ पर एंजाइम भी उत्सर्जित करती है। अब मुझे बताओ क्या कोई डाउट है? डाउट नहीं है ना? और डाउट है तो गाइस प्लीज इस वीडियो को आप दो बार देखो, बहुत ही मजा आने वाला है, आपकी चीजें जो है मुंह पर याद हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है। इसी के साथ मिलेंगे हम क्वेश्चन आंसर में। और हाँ गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक तो बनता है, लाइक छोड़ो यार, शेयर बनता है, शेयर आपको करना पड़ेगा। और चैनल पर नए तो चैनल को तो सब्सक्राइब करके ही जाना पड़ेगा।